प्रेवित्रों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल इस्टेडी वित्पदीप में दोस्तों आप सबको पता है कि जे एससी पिजटी और जो लेब टेकनिसियन है उसके लिए हम लोग बायलोजी की क्लास को स्टार्ट कर दिये हैं यह लेब टेकनिसियन लिए और पिजटी ने इसके बाद यर्णिसियन प्वाईटी पूइंट पूरी तरह से इंगलिस में है इसके अलामा हम लोग बुश्टर डोज लेकर के आरहा है जो आपके लिए लापदायक है इसके अलामा जो आपके पास और है आपका आर पार का प्रेक्टिस पेपर हिंदी इंसियन दोनो वाली है जून के सेकंड सबता तक आपके कोर्स को खुतम करने की जिम्मेवारी मैंने उठाई है और पूरी NCRT की क्लास क्लास लेबन तुल्ट की आपके सभी जाम पॉइंट्स उसके बाद आपके बुष्टर डोज और आपके प्रेक्टिस पेपर और माडल पेपर सब हम आप तक प्रवाइट कराएंगे इस बात का आप भरोसा रखें बस आपको जुड़ना है और इसका PDF लेने के लिए आपको 99 रूपीज हमें देने हैं ये सबसे YouTube जगत में सबसे कम फीस होगी कहीं पे पिजटिक लिए और ये आपका 88, 87, 97, 43, 95 इस नंबर पे आपको वार्टस अप करना है और वार्टस अप करके आपको हमारे साथ जुड़ना है यहाँ पे आपको पेमेंट की प्रासिस बता दी जाएगी किसी भी आनलाइन माध्यम से यहाँ पेमेंट कर सकते हैं और आप जुड़ सकते हैं अपनी परिच्छा को आगे बढ़ा सकते हैं अब हम लोग तैयारी करेंगे और यहाँ पे क्लासेस को स्टार्ट करते हैं पहला क्लास और हमारा लच्छे देखिए कि इस्टेड़ी विल प्रदीप आपकी जीत ही हमारी जीत है तो चलिए पहले पॉइंट पर आजाते हैं एक्जाम पॉइंट नमबर सेकेंड है बाइलोजी में हम लोग जो लोजी वाले पॉर्शन पर एक्जाम पॉइंट करना है और यहाँ पे एक एक करके चीजों को समझेने का प्रियास करेंगे पहला प्रशन आपके सामने कुछ इस प्रकार से पहला आपका जो पॉइंट हो सकता है सेकेंड पॉइंट का वो आपके सामने चलिए आंसर करिए और इसको ध्यान से पढ़िएगा एक-एक सब्द एक-एक अक्षर यहाँ पे महत्पुण है एक-जाम की द्रिष्टी से नाल प्रणाली की उपस्ति इस्पंजों की विशेस लच्छन अगर इस पेंज आप से पूछा जाए कोरिफेरा का विशेस का रिक्रिश्टिक पेचर क्या है तो आप गहेंगे प्रिजेस आप कैनाल सिस्टम कैनाल सिस्टम का पाया जाना ही इसका सबसे विशेस लच्छन माना जाता है तो नाल प्रणाली ही इसकी विशेस लच्छन में आती है इस पंजों के अगर हम देहभित की बात करें तो नाल प्रणाली होती है इनकी देवित में क्या होती है नाल प्रणाली होती है या कई प्रकार की होती है इनकी नाल प्रणाली क्या होती है कई प्रकार की होती है जैसे कि एसकान टाइप की साइकान टाइप की लोकान टाइप की इन तीन प्रकार की नाल प्रणाली पाई जाती है और भी पाई जाते है लेकिन टीन प्रणाली की सबसे famous है और इन ही से ज्यादा प्रशनाव के पूछे जाते है अब आप आगे बढ़ते हैं पहली प्रणाली के बारे में बात करते हैं कौन्सी एसकान प्रणाली के बारे दिया गया है एसकान नाल प्रणाली लिउकोसोलीनिया में पाय जाता है आपको मैच कराने के लिए आता है चार आपसंद लिउकोसोलीनिया में पाय जाती है साइकान प्रकार की नाल प्रणाली किसमें पाय जाती है जबकि लिवकान टाइप के नाल प्रणाली किसमें पाई जाती? स्पांजिला में पाई जाती ये तीनों पॉइंट जो अभी आपने सेकंड पॉइंट में पढ़ा है एसकान, लिवकान, साइकान ये तीनों आप रटा माल लीजिए, याद कर लीजिए, लिख के रख लीजिए इसमें से एक प्रश्ण आपके मिलने वाला है और आपके परिच्छा में इसका कार आपको पढ़ेगा इसलिए याद रखेंगे तो आपको इसका लाभ बोस मिलेगा आगे आ जाते हैं, पॉइंट टंबर थार्ड पे साइकान नाल प्रणाली साइकान में पाई जाती है साइकान नाल प्रणाली किसमें पाई जाती है साइकान नाल प्रणाली साइकान में पाई जाती है और जो है या किसमे इसकाइफा या साइकान में पाई जाती है इसका विकास मूलता इसपंज की दिवारों की सतहों के बलित होने के कारण होता है सतह जो होती है इसकान की वो बलित होती हैं बलित होने मतलब मुर्ती हैं जिसकी वज़ाद से बलित होने के कारण होता है radial canal कहा जाता है अरी नलिका कहते हैं यह बाहर की और बंद होती है ध्यांस देखेगा यह बाहर की और बंद और भीतर की और एक बड़े छिद्र के रूप में इस्पंज गुहा में खुलती है बाहर की और बंद होती है और भीतर की ओर की बड़े छितर के रूप में इस पंजगुआ में खुलती हैं जिसे एपो पाइल कहते हैं अरी नलकाओं की दिवारों पर अरी नलकाओं की दिवारों पर पाये जाने वाली अस्थियां अरी नलकाओं की दिवारों पर पाए जाने वाली बोन्स अस्थियां प्रोसो पाइल कहलाती है अरी दिवारों के नलकाओं पर पाए जाने वाली अस्थियां प्रोसो पाइल कहलाती है इस सभी एक एक प्रस्ण है सभी प्रस्णों को समाइद क्या गया कीप कोसकाओं केवल अ अरीर नलिकाओं की दिवारों पर वीतर की ओर होती हैं, जिन्हें कसाभी नलिकाओं भी कहते हैं, जिन्हें सिलियाटिट कैनल्स भी कहा जाता है, केंदरी स्पंजगुअ के चारो और पिनेको साइट, कोश्काओं का इस्तर्व होता है, अरी नलिकाओं की दिवारों के परस पर समेकन से अनेक इनके बीच में रिक्तस्थान भी गिर कर अंतरवाही नलिकाओं का रूप ले लेते हैं ये इस पंजगुवा की और बंद परंद सरीर की सता पर खुली रहते हैं बाहरी जल के पहले इसे में आते हैं यहां से जलधारा प्रोसो पाइल्स में होकर कसाभी नलिकाओं में और फिर एपो पाइल्स द्वारा इस पंजगुवा में आकर आस्कुलम से बाहर निकल जाती हैं अब इतनी बड़ी जाम पॉइंट है इस जाम पॉइंट में आपके आठ केउस्चन समाहित हैं अब मैं फिर से आपको यहां पे दोहराता हूं और एक एक प्रशनों को आपको बताता हूं चलिए फिर से पीछे साइए और एक एक प्रशनों को आप देखेयां अब इसके बात इसका विकास कहाँ सोता है तो आपके इसका विकास मूलता अब इसमें अगर ध्यान से देखेंगेंगे कहारा कि इसका विकास मूलता इस्पंज की दिवारों सोता जो इस्पंज की दिवारे हैं आपको पता होगा कि इस्पंज डिपलोबलास्टिक होता है तो डिपलोबलास्टिक की जो दिवारे हैं उनके बलित होने के कारण यानि उनके मुड़ने के कारण बनती है क्या नाल प्रणाली बनती है ठीक वलन के कारण देवित सपाट ना रह करके सपाट मतलब किलियर ना हो करके यह मुड़ जाती है और मुड़ने के कारण वहाँ पे होल बन जाता है नली बन ज गया जिन्हें अरी नलिका कहते हैं अब यहां साथ खुद ही सोचिए कि इन में कैसी सिमेट्री पाई जाती है तो आप यहां से भी कंपेर कर सकते हैं कि रेडियल केनाल पाई जाएगी यह बाहर की और बंद होती है अब यहां पी पॉइंट नोट करने वाली हैं कहरा यह बाह बाहर के और बंद होती है और भीतर के और बड़े छिवहरय में खुलती है, जिसे एपो-पाइल कहते हैं, बाहर के और बंद है, पहसे उस्पोरती हैं, एक सलियू निकलता है, दो करा दोकूली दोक है। यह बंद है तो काशित जाएगी Beach uniform, आपसब को पता है कि यहां पे सेल्ल के देवारा क्या किया जाता है गी पाड़ी को इस כो एपजार्व किया जाता है सेल्ल मेम्रेन से ऊस प्रक्रिया का नाम आब बताईए कि Eastmanosys होगा और डिफیzem geht इस प्रक्रीय का नाम बताए है पानी जो पानी गया घाए कर यानि के बने हुए अश्थिय के बने हुआए काटे होते दिवार्ट के नियूरोड कहने टिवारम पर अस्थिय नियूरा है के स्पाइन होते हैं उसे प्रोसो पाइल कहते हैं कीप कोशकाएं केवल अरी नलकाओं की दिवारों के भीतर की ओर ही होती हैं इन्हें कसाभी नलकाओं कहते हैं केंद्री स्पंजगवा अगर केंद्री स्पंजगवा के चार और पिनेको साइड की कोशकाओं का इस तर होता है अरीर नलिकाओं की दीवारों के परसपर समेकन से इनके बीच में डिकता स्थानों का निर्माड हो जाता है जिसमें अस्थानों में गिरकर अंतर वाही नलिका का रूप ले लेती हैं ये इस पंजगुहा की और बंद परंदू शरीर की सता पर खुली होती है बाहरी जल पहले इनहीं में आता है यहां से जलधारा प्रोसो पाइल्स में होकर कसाभी निलकाओं की और फिर एपो पाइल्स दोरा इस पंजगुः की आकार में जाकर के आसकुलम से बाहर निकल जाते हैं अगली पॉइंट पाजाते हैं साइकान पौरिफेरा संग का एक समुद्री जीव है यानी मेरी निनमल है साइकान में कोई विसेस जनन अंग नहीं पाया जाता साइकान एक दोई लिंगी प्राणी के कहरा कोई विसेस अंग भी नहीं पाया जाता और दोई लिंगी प्राणी है नर और मादा दोनों प्रकार के युगमक का निर्मार यानि गैमीट का फार्मेशन विकास एक ही प्राणी में होता है इनका विकास अमीबो साइट आर्कियो साइट कोजगाओं के करण साइकान में क्रास फर्टिलाइजिशन होता है साइकान दोरा जल में मुक्त किये गए सुक्राण। जब किसी अन्न साइकान के अंदर छित्रों से प्रिवेस करते हैं तो मीजो गलिया में उपस्तित मादा युगमक को निश्यचित कर देते हैं और इस प्रकार इनमें क्रास फर्टिलाइजिशन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है। इधर आ जाते हैं। क्लियोना को क्या कहते हैं। क्लियोना को सामानता बोरिंग इस्पंज के नाम से जाना जाता है। यह स्पंज ओएस्टर यानि मोति प्रदान करने वाले मोलस्का में मोति प्रदान करने वाले क्या कहते हैं परल ओएस्टर कहते हैं मोलस्का तथा मिसल सखाद के रूप में प्रियोक्त कि खोल के सुरंग बना देते हैं और इन्हें नश्ट कर देका है यानि इन्हें नश्ट क की कोशकाएं एपिथेलियम अस्तर बनाती हैं जिसे बलास्टो डर्म कहा जाता है की कोशकाएं एपिथेलियम अस्तर बनाती है जिसे बलास्टो डर्म कहा जाता है बलास्टो डर्म के भीतर तरल द्रव से भरी गुः बलास्टो सील कहा जाती है सायकान में स्टोमो बलास्टूला पाया जाता है इस्टोमो बलास्टूला एंफी बलास्टूला के विकास के समे बनी संरचना है जिन्हें बलास्टूला खुलकर पार्स की कोशकाओं को निगल जाता है अधिकांस स्पंज समुद्री जल में पाय जाते हैं ताजे जल या अलावडी जल में बहुत ही कम स्पंज पाय जाते हैं स्पंजिला एक ऐसा ही स्पंज है जो आलावडी जल में पाया जाता है समुद्री किनारों पर रहने वाले जन्दों को बेलांचली जन्द कहा जाता है समुद्री किनारों पर रहने वाले जंदों को बेलांचली जंद कहा जाता है गहरे समुद्र में रहने वाले पिलैजिक तथा समुद्र की तली पर रहने वाले बेंथिक कहलाते हैं क्यारा गहरे समुद्र में रहने वाले को पिलैजिक तथा तली पर रहने वाले को बिन्थिक कह रहाते हैं लोकोसोलीनिया पोरिफेरा संग का एक समुद्री स्पंज है जिसकी देहभित दो परतों की बनी होती है इसके बाद आगते हैं आपे बाहरी परत को क्या कहते हैं एपीडर्मिस या पिनेकोडर्म कहते हैं जिसकी कोसकाण चप्टी होती है पिनेकोडर्म की कोसकाण कैसी होती है चप्टी होती है फ्लेटन होती है इन्हें पिनेकोसाइट के नाम से जाना जाता है वहीं पे भीतरी परत में भीतरी परत को एंडोडर्मिस कहते हैं जिसकी कोशकाओं को कोईनोसाइट कहा जाता है जिसकी कोशकाओं को भीतरी दिवाल को क्या कहते हैं पिनेकोसाइट कहते हैं जिसकी कोशकाओं को कोईनो साइट कहा जाता है बाहरी और भीत्री परत के मद्द जिल के रूप में मौजूद मीजोगलिया पाया जाता है जिससे अनीमी ताकार की कोशकाओं अमीबो साइट पाया जाती है देहभित में उपस्थित छित्रों को घेरने वाली कोशका प्रोसो साइट कहला थी अब देखिए मेरी बात को आप ध्यान से समझीए मैं बार बार एकी बात को प्रिसर क्यों कर रहा हूं इस बात को समझीए मैंने अभी तक कितने एकजाम पॉइंट पढ़ी 9 कितने एकजाम खतम करने में कितना मिनट लगा 15 मिनट आ इसे जो लोग पहली बार पढ़ रहे होंगे अभी तक मेरे चैनल को विजिट नहीं किये तो पहली बार विजिट कर रहे हैं ओने ऐसा लग रहा है कि यह बहुत तेजी के साथ कबर किया जा रहा है और मुझे लग रहा है कि मैं बहुत सलोली चल रहा हूं ठीक है ऐसा इस लिए है कि मैं time pass वाली बात कम करता हूं direct question to question answer to answer अब बात यहां पे यह है कि यहां पे आपको मैं बार बार कहरा हूँ कि आप 99 रूपेज ख़र करके 50 से 55 एकजाम पॉइंट हैं इन्हें आप प्राप्त कर लें जिन एक्जाम पॉइंट को यहां पर पढ़ाया जा रहा है, उन एक्जाम पॉइंट को आप दोबारा से एक बार और पढ़ें, मिम्राइज करें, अपने कापी पर राइट करें, इससे क्या होगा वो धिरे-धिरे आपको याद हो जाएंगे, याद होने बाद आप उन्हें इसमेलों को आप इससे आपको इंगित करा सकते हैं, और आपका काम है, उन्हें बार बार करें निम्राइज करें, या आप बार बार आप वीडियो देखें, तो रहा करेंगे, जिससे आपको आई अफिक्ट पढ़ेगा, लकिन आप जरूर सलाद दोञ़ा का आप इससे आर यह नस्याईटी के साथ भी वही है, आपके नस्याईटी क्यूश्चन के साथ भी वही है। तो आपको मिलेगा और सिर्फ सिर्फ 99 रूपीज में तो आपको पारिसान होने की आउसकता भी ने इतना जादा खर्चा भी ने आगे बढ़ जाए अब आपको करना है इजाम पॉइंट मतलब पॉइंट अम्बर 10 लिवकोसो लीनिया जो की एक प्रकार का इस्पंज है संग औरी फेरा के वर्ग क्लास कैलकेरिया का सदस्य है इस वर्ग का प्रमुख लच्छन कंकाल कंटिकाएं बड़ी होती है और कार्बोनेट से निर्मित होती है यानि जो कांटे होते हैं बड़े-बड़े होते हैं और कैलसियम कार्बोनेट से निर्मित होते हैं ये इनका लच् तंर में तीन प्रमुक सिध्धान्त दिये गें रोटो-जहा से मेटा-जवा बनिक में प्रमुक सिध्धान्त दिये पहला सिध्धान्त है कालोनियल तिन सिध्धान गेमjadi similar है कि कालोनियल सिध्धान सबसे अधिक मानने है इसमें एक बंसी उद्भो के आधार बताया गया है बस इतना याद रखना है आगे आजाते हैं गहरे समुद्र में रहने वाले जन्दू जो 4000 से 7000 मीटर तक अधिक गहराई में पाया जाते हैं एवाईसल कहलाते हैं क्या कहलते हैं एवाईसल कहाते हैं याद रखे यो इस्पंजिया का साधारन नाम क्या है बात इस्पंज है इसका कंकाल ज्रिण स्रिंगी इस्पंजी तंतों का बना होता है कंकाल का रंग उड़ा कर सुखा दिया जाता है और इसे इसनान में कारिव में लागा जाता है इसनान करने के लिए इसे होता है कड़ी होते हैं तो इन्हें जिब सुक्पा दिया जाता है यह आसान हो जाते हैं मुलाहम हो जाते हैं ऐसे सरीर साफ किया जाता है इस्पंज की देह बित में तीन इस्तर होते हैं, जिनमें विभिन प्रकार की कोश्काय होते हैं इसमें थिसोसाइट, मीसोफिल, स्तर की होते हैं, जो भोजन संचय का कारी होते हैं ट्रोफोसाइट भी मीसोफिलस्तर की होती है जिनका कार इक कोशन परदान करना होता है पिनेकोसाइट बाहर की पिनेकोडर्म की कोशकाओं से बनी होती है तथा कोईनोसाइट भीतर की कोईनो साइट कोशकाओं से बनी होती है और इनका काम होता है रच्छात्मक कार करना यानि प्रोटेक्शन का कार करती है कोईनो साइट किसका कार करती है प्रोटेक्शन का पिनेको साइट किसका काम कर रही बाहरी इस तरह का निर्मार कर रही है और वहीं पर बात करें ट्रोफोसाइट ट्रोफोसाइट किसका काम कर रही है पोसन परदान कर रही है और उपर चले जाएगर तो थीसोसाइट है थीसोसाइट किसका काम कर रही है भोजन संचे का काम कर रही है यानि तीनों पोसकाओं के बारे में विसेस कारे उनके लिख दि थीसोसाइट, भोजनसंचे, ट्रोफोसाइट जो है पोसन परदान करना, पिनैकोसाइट या पिनैकोडर्म, कोईनोसाइट भीतरी रच्छा का कारी करती है, यानि रच्छात्मक आउरण का निर्मार करती है, इस्पंज में पुनरजनन यानि री जनरेशन की कैपेबिल्टी पाई जाती है, छमता ना केवल अच्छतिग्रस्त या कोई हुए हिस्सों को बहाली में प्रकट करती है, यानि उन्हें बनाती है, बलकि टुकडों या एकल कोशकाओं से एक नए वयस का पून निर्मार कर देती है, इस्पंज के पुनरजनन में आर्कियोसाइट, इस्पं इस्पंज के मद्यस्तर में पाई जाती है, याद रखेगा, इस्पंज की देंभित्य, इस्पंज की देंभित्य में दो प्रमुक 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 इस्पंज करते हैं कोईनोसाइट की कोशकाओं से बना होता है कोईनोसाइट कोशकाओं कसाब यानि सीलिया युक्त होती है और कालर कोशकाओं भी कहलाती है कैरा कोईनोसाइट की कोशकाओं कालर युक्त होती है यानि यहाँ पे सीलिया पाई जाती है इसलिए इन्हें कालर कोशकाओं क का अदुती लच्छण होती है, यानि कालर कोशकाओं का पाया जाना, इस्पंज का मुख लच्छण की स्रेणी में आता है, इस्पंज की देहभित, इस्पंजों की देहभित, जो है, मीजो फिल, इस तर से भरी होती है, जिसे इस क्लोरो ब्लाष्ट कहते हैं, ये कंटिका का निर्मार करती हैं इस निर्मार के लिए समुद्री जल में सिल्का का निस्कासन करती हैं सिल्का तत्त के बने होते हैं एक तरफ हो गया कैलिसियम कार्गोनेट और दूसरे तरफ क्या हो गया सिल्का हो गया सिल्का का निस्कासन करती हैं स्पंजों की केंद्री गुहा को स्पांजो सील कहते हैं, इसी में पैरागेस्ट्रिक गुहा पाई जाते हैं, अगला समुद्री अक्रोड टीनो फोरा संग के जन्तों को कहते हैं, समुद्री अक्रोट जो है एटीनो फोरा के संग के जन्तों को कहते हैं इन्हें कॉम्ब जेली या समुद्री अक्रोट भी कहते हैं क्योंकि इनके सरीर पर आठ अनुपरस्ट काट पाये जाते हैं अनुपरस्ट प्लेट्स पाये जाते हैं नितलस्त यानि बेंथिक जीव किसे कहते हैं समुद्र के तल पर रहने वाले जीव नितलस्त या बेंथिक कहलाते हैं सरित जीवी लोटिक बहते हुए ताजे जल में रहने वाले सरित जीवी कहलाते हैं सरो जीवी लेंटिक एक होता लोक्टिक और दूसरा है लेंटिक इस्थिर जलासियों में रहने वाले जीव लेंटिक कहलाते हैं पिलैजिक अंबुधी कहते हैं इंदी में समुद्री जल में सुतंतर रूप से रहने वाले जो हैं क्या कहलाते हैं कंकजन इस्क्लोरोब्लास्ट कंडिकाओं का निर्मार करते हैं और उसके बाद संचानु जो 300 साइट होते हैं एक खाद प्रदार्थों का संग्रह करते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपकी है आर्कियो साइट एक सिकंड खाद प्रदार्थों का संचे करते हैं इसके बाद आपका अच्छा इसके बाद आजाता आपका आर्कियो साइट आर्कियो साइट जो है ये टोटी पोटेंट कोस्काओं जो किसी भी दूसरे प्रकार की कोस्काओं में परिवर्तित हो सकती है आर्कियोसाइट की कोशकाओं होती है जो किसी भी दूसरे प्रकार की कोशकाओं में परिवर्तित हो जाती है ट्रोफोसाइट भोजन प्रदान करता है ट्रोफोसाइट क्या करता है भोजन प्रदान करता है क्रोमो साइट के कोश कहें उत्सरजी पदार्थों तथा रंगा पदार्थों को स्राविट करती है तो इतने एक्जाम पॉइंट ऐसे हैं जो परिच्छा में आपसे रिपीट हो सकती है देखिए पोरी फिरा बड़ा ग्रूप है लेकिन आपके लिए जो सेलेक्ट करके ब्रीफ किया गया है ब्रीफ करके हम लोग 26 एक्जाम पॉइंट तक 28 एक्जाम पॉइंट तक पहुंच वाएं यानि इस एक्जाम पॉइंट में 28 में से हमें भरोसा है कि आपके एक दो प्रस्ट जो पूछे जाएंगे वो यहां से मिल जाएंगे इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूं किसे आप परशेच करेंगे तिसका लाव आपको एक्जाम में 110 परसंट मिलेगा चुकि हमें इस बात पर भरोसा है और आप जब परिच्छा देखे आएंगे तो आप भी इस बात पर भरोसा करेंगे अब हम लोग इंटर करेंगे कोलेंट रेटा में और कोलेंट रेटा के आपके 25 पॉइंट तों यहां पर मिल जाएंगे और उसके बाद के जो points हैं वो दूसरे वीडियो में आपके add के जाएंगे चलिए कोलेंटरेटा को स्टार्ट करते हैं फंजिया का साधारन नाम कुकुरमुत्ता कोरल है कुकुरमुत्ता कोरल कहा जाता है, इसे किसे फंजिया को कुकुरमुत्ता कोरल के नाम से जाना जाता है, लाल कोरल को कोरेलियम कहते हैं, मस्तिस कोरल को मेंड्रेना कहते हैं, तता आरगन पाइप कोरल को ट्यूबी पोरा कहा जाता है, तिक याद रखेंगा पहली पॉइंट स संग के जन्त होते हैं, सिलेंट्रेटा संग के जन्तों में सरीर के कई रूप देखे जाते हैं, जिसे बहरूपता कहते हैं, ये मुखता दो रूपों में होते हैं, पालिप और मेडियूसा, ठिक, ओबीलिया में मेटा जेनिसिस पाया जाता है, सिलेंट्रेटा संग के कुछ ज हाइड्रो जोगा के जनतुओं जैसे की ओविलिया आज में मेटा जिनेसिस देखने को मिलती है। सिलेंट्रेटा संग के कुछ जनतुओं में बहरूपता पाई जाती है जिसके दो मुख रोप पालिप और मेडियूसा होते हैं। इसमें पालिप अलेंगिक जनन दौरा मेडियूसा उत्पन करता है और मेडियूसा लेंगिक जनन के दौरा पालिप का निर्मार करता है। इस प्रकार इसे पीड़ी एकांत्रन या मेटा जिनेसिस के नाम से जानते हैं। संग निडेरिया यानि कोलेंट्रेटा को निडेरिया भी खा जाता है या नाइडेरिया या सिलेंट्रेटा के प्राणियों में त्रिज्यता या अरी समय में पाई जाती है तथा इसमें सरीर संगठन उतकी इस तरका होता है इनमें अंगों का भिकास नहीं होता है आरेलिया में तीन लारवा अवस्थाएं आती हैं आरेलिया में तीन लारवा अवस्था आती है प्लेनुला लारवा अवस्था इसका भी श्टोमा तथा इफायरा अवस्था होती है ओवीडिया में केवल प्लेनुला लारवा अवस्था पाई जाती है आरेलिया अर्था जेली फिसकिस नाइडेरिया संग नाइडेरिया का एक सदस्य है इसके उत्तल अर्था अप छत्री योंग अधा छत्री देवित के बीच में चप्टी जठरवायनी गुहा पाई जाती या एक बड़ी केंद्र की जठर गुहा शरीर के किनारे किनारे इस्थित संक्री, बृित्ताकार, नलिका, तथा इन दोनों के जोड़ने वाली और निश्चित रिज्जाओं पर इस्थित शोलह जिसमें आठ साखित, आठ असाखित अरी नलिकाओं में बटी होती है, सेस भागों में दोनों सतहों की देवित में समीकित होने के करण गुहार बनती है, इसी प्रकार जठर पायनी गुहा एक जटिल जल परिवहन तंद का निर्मार करती है, जिससे होकर समुद्री जल जटारा एक निश्चित दिसा में निश्चित बाहती रहती है, प्रवाल भित्ती, कैल्सियम कार्बोनेट की बनी हुई बिसेश परकार की सनरचना होती है, जो की गर्म तथा छिछले समुद्री जल में बनती है, इसका निर्मार मुखिरोप से बिसेश परकार के होता है, यह जंत एंतो जोवा बरकें अंतरगत आता है,印ने कोरल कहते है, एक कैई प्रकार के होते हैं, टटी परवाल भित्ती, एक जोला मुखिंदीपों के टटों पर बनते हैं, दूसरा है परवाल रोध का एक किनारों से दूर बनते हैं, परवाल दूपलाय यह लेगू उनके चारों तरफ बंते हैं। साइनिया संग सिलींडरिटा के स्काइफो जोवा परिवार से जबकी अन्न तीनों इन तो जोवा परिवार से समदित होते हैं। फीता क्रिम जोंक तथा मादा मच्छर पर जीवी होते हैं परन्द समूत्री एनिमौन एक सह जीवी है जो कि गैस्ट्रो कोडा मॉलस्का के खाली पड़े कोलों से जुड़ा लाता है जिससे हर्मिट क्रैब कहते हैं अता यह हर्मिट क्रैब के साथ सह बोजी संबंध बनाता है जिससे एक को लाव होता है और दूसरे को ना लाव होता है ना लाव होता है और ना लाव होता है पुनर जनन दो प्रकार का होता है अभी रूपांत्रन और मार्खोलेक्सिस पहले की बात करते हैं अभी रूपांत् करते हैं मार्कोलेक्सिस जब एक छोटे से भाग से संपोर सरीर का निर्माड होता है तो उसे मार्कोलेक्सिस कहते हैं जैसे हाइड्रा में इस पंज में आगए हाइड्रा में बहुत सी कोशकाइं हाइड्रा में बहुत सी पोस्काएं आपस में मिलकर एक समान काल करने के लिए दोस्थित होती हैं अता सरीर संगठन बहुत कोज की इसतरार्थात उतकी इसतरका होता है हाजडरा में अधरुबी तंद्रिका पोस्काओं का एक तंद्रिका जाल होता है जो कि अल्पविक्सित तंद्रा तंद्र का निर्मार करता है, इसमें मस्तिस्क नहीं होता है, जो कि नेंद्रा का काल कर सके हैं। ओविलिया कालोनी में मेडूसा, परिकला या पेरिसार्क से आबरित नहीं होती है। ओविलिया में तीन सता के सदस्य होती हैं। Ovilia में तीन तुना के सदस्थों होते हैं, पहला है, पालिप या हाइड्रिंथ, अलेंगिक अवस्था, Blasto, Stiles तथा Medula में जो है, Medula अलेंगिक अवस्था, सभी अवस्थाएं दुगृत होती हैं, पालिप में अलेंगिक जन्दॉरा, Medusa बनता है, तता Medusa में लेंगिक जन्द सिलेंट्रेटा संक में तीन वर्गों में बाटा गया है। योट्रिसिने, जोयंथस तथा एडवर्ड सिय कोवर हेक्सा कॉरेलिय में सम्लित किया गया दंसिका के उपस्ति सिलेंटरेटा संके जंतों का विसेस लच्छनडे ये नीडोसाइट तथा नीडोबलास्ट नमक विसेस कोशका से उत्पन होते कोश्काउं, कोश्काउं होते हैं, इसमें हेप्टोटॉक्सिन नमक जहरीला पदार्थ पाया जाता है भधरा होता है, जो प्रोटीन तथा फिनाल का मिस्त्रण होता है नीडो ब्लास्ट में सुतन छोर पर एक धागे नुमा समर्चना होती है जिसमें कांटे लगे रहे होते हैं दंस प्रवर्द कालाता है निमेटोसिस्ट की सायता से ही हाइड्रा अपने सिकार को पकड़ता है या उस अपनी सुरच्छा का कार्य करता है ओविलिया में मेडियुसा की इपिडर्मिस इस तरमें लीथोसाइट नामक पोस्काएं होती है जो स्टेटो लिथ और आटो लिथ नामक पदार्श रावित करती हैं ये केल्सियम कार्वोनेट के बने होते हैं तथा संतुलन का कार्य करते हैं ओविलिया सिलेंट्रेटा संग का जन्तु है इस संग के जन्तों में अल्प विक्सित तंत्र का तंत पाया जाता है इनमें स्टेटो सिस्ट नामक संतुलन अंग पाया जाता है ओविलिया कालोनी में पाया जाने वाला सीनो सार्क एक नलिका के समान जियू प्रकीय साखाएं हैं जो कालोनी में पालिप्स को आपस में जोडने का कारिकर्ट है ओविलिया की पेरिसार्क एक्टोडर्म द्वारा स्रावित कायटीन की परत हैं ओविलिया संग सिलेंट्रेटा के अंतरगत वर्ग हाइड्रो जोवा में सामिल एक बहरूपी जन्त हैं जिसकी कालोनी में कई प्रकार के सदस्त होते हैं इसमें पालिप भोजन ग्रहन का कारि करता है प्लेनुला लार्वा सिलेंट्रेटा या नाइडेरिया संग के कुछ जन्तों के जीवन चक्र से बनता है जिसे ओविलिया कहते हैं यह सुतंतर रूप से तैरने वाला पदार्द हाइड्रा में पाचन अंतर पोस्की तथा बाइप पोस्की दोनों प्रकार का होता है यह प्रोटीन वसा तथा कुछ सरल कार्बोहाइड्रेट का पाचन कर सकता है यह स्टार्च का पाचन नहीं कर पाता क्योंकि इसमें पाचन से संबंदित इंजाइम नहीं पाय जाते हैं जाड़े के अंतिम दिनों में जब तापमान बढ़ने लगता है तथा जला से सूखने लगते हैं और जल में कार्बन डाइयाकसाइड की प्रचुरता तथा भोजन की कमी होने लगती है तब हाइड्रा में लेंगिक जनन होता है सरीर पर नन्ही नन्ही गाठे के रूप में जनन बन जाते हैं हाइड्रा की अधिकांस चातियां एक लिंगी जैसे की हाइड्रा ओबलिकेटरस परंत कुछ दो लिंगी होते हैं जैसे हाइड्रा विरिडीसिमा होते हैं ओवेलिया की सनचना एक कालोनी के रूप में होते हैं इस कालोनी का विकास सिम पाधवी प्रकार का होता है ओवेलियां सिलिंट्रेटर संक के जन्त हैं यह मुक्तर दो प्रकार के रूपों में यथा पालिप वा मेडियूसा में पाया जाता है जिसमें मेडियूसा मान सहारी अंद्राली कोशकाएं टोटी पोटेंट होती है, अर्थात इन कोशकाओं का रुपांज रड़कार की कोशकाओं में हो सकता है, अता है इन्हें भोनी आरच्छा कहते है, रोपेलियम आरेलिया की एक संबेदी समझना है जिसमें कुल तीन प्रकार के पांच संबेदी अंग होते हैं जिनका विवरण निमलिखित है आलसेली 2, आलफेक्टरी 2, टेंटेकुलेसिस्ट 1 तो इस प्रकार से आपका ये टापिक आपका खतम होता है मुझे उमीद है कि आप सब लोगों को पसंद आया होगा आपने बहुत से चीजों को सीखा पढ़ा इसमें से 70% चीजें आपको पहले से पता थी लेकिन उसके बावजूद आपने इसे पढ़ा तसली से सुना देखा आप सब का बहुत बहुत सुक्रिया और मैं आपको फिर से एक बार कह देता हूँ कि अगर आप 99 रूपी खर्च करते हैं तो आपको इसका लाव मिलेगा आप जरूर खर्च करें और जरूर इस बैच को परचेच करें आप इसका हिससा बने आपको इसका लाव वश्च मिलेगा मैं बार बार इस बात को दोरा रहा हूँ इसलिए कि ये आपके हित में है फिर मेलेंगे किसे और वीडियो में तब तक लिज़ाज़त दीजिए